वाल समूथ है ग्राउन रफ है पैरसन जो है वो मूफ करना स्टार्ड करता है मार्क करते हैं as person moves from A to B as man moves from A to B जैसे वो A से B के तरफ जाता है then यहां से तो हमने forces वगर दिखाय हुआ है यह दिखाय था N1 यह था F और यह था N2 तो N1 increases or decreases or remains same N2 increases or decreases or remains same Friction increases or decreases or remains same Assume no slipping of the letter letter जो है वो slip नहीं कर रहा है तो जैसे जैसे person उपर की तरफ जा रहा है तो उसके motion के वज़े से यह forces के उपर क्या effect है यह increase हो रहा है decrease हो रहा है यह सेम रह रहा है क्या लग रहा है हमें conceptually सोच के बताना है इस चीज़ को so that की question का में idea रहे कि हाँ ऐसा होता है इसमें कि बताव भी कि फोर्स है टॉर्क है सारे question है तुम्हार सामने अगर लिख रहे होगे तो नहीं लिख रहे होगे तो ठीक है यहां पर है कि अगर एंगर इंक्रीज करेगा जैसे वह person a to be move करेगा कोई भी आंसर इस सब का अंसर देने के लिए तुम्हें रहे है इक्वेशन के थूँए सोचो के इस थोड़ी की कुछ अलग सा अप्लाई करना है question के थूँए सोचना है इसको एंगर इंक्रीज़स और एंटू रिमेंज सेम बुलो क्या कर रहा हो इंक्रीज़स डिक्रीज़स रिमेंज सेम कुछ तो बताओ एंवन के बारें बताओ इंक्रीज़स रेगा इंक्रीज़स रेगा इंक्रीज़स करेगा लैडर के गिरने के चांस कहा है अपने एक्सपिरेंस एक दूबर गिरा होगा या भी गिरते होगे एक पॉइंट पे गिरने के चांसे जाता है या बी पॉइंट पे नीचे गिरने के चांसे नहीं लैटर के स्लिप करने के चांसे यह नहीं कि बी पॉइंट कातरनाक लग रहा है नीचे देखूंगा तक गिर जाओंगा ऐसे कुछ नहीं लैटर के लिए किस पॉइंट पर है वेंट परसन इस एट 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 बी कौन सा पॉइंट रिस्की है जहां पर थोड़ा समल के चलना होगा पर एट बी बी अवाज आरी है सुन पा रहा हो उच नहीं बोल रहा हो अलो है सर्थ यह सर्थ क्या हो गया क्या हो गया लाइडर का फ्री बॉड़ी डाइग्राम कि यह है लाइडर जो है वो एम जी मैंन का एम जी यहां से नॉर्मल jetzt और ऑृग कि प्षिक पहले वाली कंडिशन से हमारे कंपेशन है हम रेका है कि मैंन अभी है और मैंन पो तो तो n1 जो है वो देखोगे capital mg n1 और f ये n1 और ये n2 तो n1 is equal to n1 is equal to small mg plus capital mg n1 is equal to small mg plus capital mg ठीक है हाँ अभी ठीक होगा n1 is equal to small mg plus capital mg ये हमने लिखा अब man अगर move करता है तो क्या इस value में कोई change होगा नहीं होगा man यहाँ पर होता है तो भी तो वही होगा n1 की value क्या है man के motion के लिए हम बोला है यह मैं सुचना कि पिछले वाले question में तो mg था अभी तो यह हो गया तो increase होगा अरे वह नहीं बात हो रही है man यहाँ पर है और वह वाक कर रहा है a से b then n1 की value क्या है तो जो a पर n1 की value है same b पर भी होगी यहाँ पहुंचेगा तो यहाँ पर mg वर्टिकली डानवर होगा so n1 will remain same n1 जो है वह same रहेगा change नहीं होगा man अगर move करेगा अच्छा तो n1 सेम रहेगा तो क्या हम बोल सकते हैं कि limiting friction यहाँ का सेम रहने वाला है yes, mu into n1 है f limiting वह भी change नहीं होगा mu into n1 वह भी constant value होगी कुछ 100 newton 20 newton होगा अब जैसे-जैसे man walk करता जाता है net force तो 0 ही है तो man के mg का torque बढ़ता जा रहा है हम बोल सकते हैं कि anti-clockwise torque increase हो रहा है मैंन पहले यहां पर था तो mam mg का torque यह distance थी फिर man यहाँ पहुँचा तो man kg का torque यह distance हो गयी फिर man यहाँ फिर man यहाँ पहुचा तो mam kg का यह distance हो गई क्लॉकवाइस टॉर्क इंक्रीज होना चाहिए क्लॉकवाइस टॉर्क कैसे इंक्रीज होगा जब n2 इंक्रीज होगा मैं समझे कि as man is moving towards V then torque of capital MG is increasing hence to balance that torque n2 must increase क्योंकि n2 distance to change हो नहीं सकती टॉर्क बढ़ाने के दो तरीके है या तो हम perpendicular distance या force ये दो चीजे होती है तो अब यहाँ N2 की perpendicular distance तो constant ही रहने वाली है वो वाल से थोड़ा और extra force मिलना start हो जाएगा तो N2 will increase और हमें पता है कि N2 is equal to F मतलब force भी क्या होगा force will also increase इसलिए जब person कोई उपर जाता है तो लैटर के slip होने के chances ज्यादा हो जाते है तो कोई जो भी नीचे खड़ा होता है वह वहां पर ऐसे support लगा के जस्ट बेस में वैसे अपने पैट से थोड़ा सा प्रेस करके रखता है कि लैटर इस डारेक्शन में स्लिप करना चाहा रहे है फ्रिक्शन अगर सफीशेंट नहीं है तो वह अपने फीट से उतना रियक्शन प्रोवाइड कर सके और उसको इकिलिब्रियम में रख सके ठीक है तो पर सब्सक्राइब करेगा तो फिर एन वन तो मतलब एन वन इस इकॉल टू एम जी कॉस थीटा वैसे हम लोग लेके नही सकते हैं नहीं ब्रेक करना ही क्यों है यह तो वाइड डिरेक्शन में नेट फोर्स लांग वाई जीरो है तो एन वन ग्राउंड से है और यहां से यह तो तुम्हाँ दिमाग में आता है ऐसे कि जब वह मूव करता है तो एन वन इंक्रीज करा है एक्वेशन देखो एम प्लस एम जी वर्टिकल डिरेक्शन में और कोई फोर्स नहीं है नहीं करेगा है तो एन वन रिमेंड कॉंस्टेंट एन टू वाल से रिएक्शन बढ़ता है और फ्रिक्शन बढ़ता है तो जैसे जैसे उपर जाता है लिमिटिंग फ्रिक्शन तो कॉंस्टेंट है बट सबसे ज्यादा देविक्षिन की वैल्यू चाहिए होगी लिमिटिंग कॉंस्टेंट है और दिमांड बर्ती जा रही है यह मालों हंडेट न्यूटन नैंटन नौटन पहले किया था जब वो नीचे था तो फ्रिक्शन की से मैं डिमांड हाई होती जा रही है तो स्लिप करने के चांसे किदर होंगे स्लिप करने के चांसे स्टॉप पे होंगे ठीक है बात आगी समझ में जैसी यह सह को यह था in techniques overall लेडर के इंटू का Ilumand एंटू का रिजण एंटी मां जैसे जैसे उपर जा रहा है उसके वेट का ठार्क बढ़ता जाzep लुख बढ़ता जा रहे किके अपया यह एंटी टॉक वसने और को का केंसिल करनी के लिए चाहिए क्लाक्वाइस का टर्क से लाक्वाइस का टरक कैसे बड़ेगा पर्पेंडिकलर डिस्टेंस तो बड़ेगा निए फोड़ेगा मतलब वाल जो है थोड़ा से जादा फुश करेगा ठीक है तो यह हुआ अब अब इसमें मैं तुम्हें एक पॉइंट दे रहा हूं कॉंसेप्ट्वल पॉइंट जो की कुश्चन में अप्लाई हो सकता है जस्ट परस्पेक्टिव है जिसको नहीं समझ में कोई प्रॉब्लम नहीं है बस यह एक सोचने का तरीका है कुश्चन हमने सॉल अब इसको हमें वेक्टरवाइस थोड़ा से अनलाईज करना है बस यह समझने के लिए एक परस्पेक्टिव है कुश्चन को सोचने का कि यह लाडर था लाड़ गा 가까्विब्रियम है यह किसी भी सिस्टम के लिए एक पल्यकिभल है कि बी सिस्टम के लिए यह पॉइंट्ट ओडन्प तो सपोस्च की अई सपोस्ध यह यहां पर है और एकलिप्रियम में है मैंने सर्द यहां से इनोड कर दिया यह है ऐसे हैं जी है यह इससे कोईस्टन नहीं सॉल्वोगा यह परस्पेक्टिव है सोचने का तरीका है बहुत सारे प्रॉब्लम में यूज हो सकता है वो तुमारे क्रियेटिविटी के ऊपर है अब इस पर नंबर आफ फोर्सेस कितने हैं नंबर आफ फोर्सेस कि मैं बोलूँ कि टॉर्क जीरो है यह सबका सारे फोर्सेस का टॉर्क जीरो है किस पॉइंट के बाउट अबाउट एनी पॉइंट किसी भी पॉइंट के बाउट नेट फोर जीरो होता है तो अब अगर मैं एंटू के लाइन को एक्स्टेंड करूं और एमजी के लाइन को extend करूं तो यह दोनों क्या हैं यहां पर intersect कर रहा है मतलब मैं यह बोल सकता हूं कि इस P point के about N2 का torque 0 है और Mg का torque भी 0 है तो तीसरा force कौन सा बचा तीन ही force है तीसरा force मतलब यह क्या reaction force है यह यह तो ground ही अपलाई कर रहा है मतलब ground का reaction force होगा तो third force is the reaction from ground और तीन ही force है अब यह जो reaction force combined इनका reaction force Mg और N2 दो तो इसी point से इनका torque 0 हो गया तो क्या यह compulsory है कि third force को भी इसी के तरफ directed होना चाहिए कि यहां से हमारे पास three force है कौन-कौन से N2 है Mg है और reaction force यह कौन सा reaction force है यह friction और normal का reaction force है F square प्रेस N1 यह इसका reaction force है तो अब तीन ही force है और मैंने वो point locate कर दिया जिसके about इन दोनों का torque 0 है मतलब Mg को extend किया और N2 को extend किया यह दोनों यहां पर cut कर रहा है मतलब इस यह point अगर मैं ले लूँगा पी point तो इन दोनों का torque 0 हो जाएगा और तीनों का torque 0 है कि मुझे पता है तो तीसरे का torque कब 0 होगा जब वो इस point से जो है reaction force था यह reaction force और यह है mg यह दोनों यहां से है तो इस point का जो reaction force है वो इसी line के along होना चाहिए अगर कोई और line के along होगा तो इस point से pass नहीं करेगा तो उसका torque 0 नहीं होगा जो कि हमारे किसमें नहीं है क्योंकि equilibrium तो है तो torque तो 0 है मतलब जो यहां का जो reaction force होगा वो reaction force that must pass through this point यह क्यों सा पॉइंट है point of intersection of N2 and mg तो अब यह point अगर हम लेंगे तो इससे जो है तीनों फोर्स का torque 0 हो रहा है क्योंकि तीनों इसी से पास कर रहा है कि समझ रहो बाइनेट टॉरो होने के तरीके हैं कि एक 0 दूसरा 0 तीसरा 0 0 गें दो जो है plus 10 कि सबक्रवाइड कर देंगे तो हमेशा जीरो की आजाएगा क्या क्या a है या चेच कोई फॉइंट कि है कि अगर हम लोग सारे को जॉइंट कर देंगे तो हर्कै पेकि बीड़ाइगा कोई नहीं कोई भी पॉइंट नहीं समझो समझो थोड़ा सा यह जो है net torque zero होने का मतलब है net torque zero होने का मतलब है कि तीनों फोर्स का torque 00 तो भी zero 2 का plus 10 और 2 का minus 10 हो जाए तो भी zero है ठीक है 5 5 और minus 10 हो जाए तो भी 0 है तो हम point change करते रहेंगे तो यह values change होती जाएंगी जैसे कि हमारे case में देखो इधर क्या था मैंने पॉइंट यह लिया था इसके बाउट जीरो किया थो ये दो का तो जीरो हो गया बट mg का टॉर आया और n2 का टॉर आया ये दुनों आपस में जीरो तो यहां पर reaction force 0 बाकि 2 forces बचे वह एक clockwise देदेगा दुसा इंटी clockwise देदेगा और दोनों उस तरीके से 0 हो जाएंगे यहाँ पे खास बात क्या है कि यह स्पेस में एक यूनिक पॉइंट है जिस पॉइंट से तीनों फोर्से पास कर रहे हैं क्यों क्योंकि मैंने तीन ही फोर्स हैं तुम खुल सोचो तीन ही फोर्स हैं और दो का टॉर्क 0 हो रहा है मतलब तीसरा भी 0 होगा तभी तो net 0 होगा थीन वैरियेबल हैं एक्स प्लस वाई प्लस जेड यह 0 हो रहे हैं हमारे पास possibility है कि यह point bottom most point मैंने लिया मतलब bottom most का मतलब है इसको मैंने 0 कर दिया तो अब यह तो infinite values हो सकती हैं यह जो है यह माइनस 5 और यह प्लस 5 प्लस फाइव तो भी टोटल जीड़ झाएगा इस पॉइंट में खास बत यह है यह फॉइंट के बाउट यह लोगे यह नार्मल का टॉर्क भी जिरो गया एम जीड़ा टॉर्ट बी जिरो गया प्लस ये इकोल डॉट जिरो होना है ले ट तो तुम सीधे इसको एक्सेंड करोगे इसको एक्सेंड करोगे यहां कट करेंगे उसको जॉइन कर देने से हमारे रिएक्शन फोस का डारेक्शन आ जाएगा बीना किसी टॉर्क और के कैल्कुलेशन के ठीक है बात समझ पाए कुछ तो यह जो है टार्क जीरो करने का एक अलग परस्पेक्टिव था कि हम कैसे सोच सकते हैं इसको अधर्वाइस हमारा यह अप्रोच है बिलकुल कहीं से भी करके तो बस यह क्या है क्वेस्टन कहीं पे अगर तुमारी क्रेटिविटी पे है कहीं यूज हो जाता है पॉइंट त तो ठीक है चलो आज एक क्वेशन देता हूं उसको डिरेक्शन फाइंड करने के लिए यूज हो जाएगा तो ब remotely वहां से स्टेट लाइन खीच ग세 डिरेक्ट है जोंड़ की से बता सकते हैं तरहिए त्रीक है तो आज यहींट करते हैं कवेशन मैं देता हूं कि सपोस्ट करो कि कि एक com का क्वायर फ्रेम में व्याइज तो जैसे के वायर फ्रेम को यहांसे किसी ने कर दिया यहां सबन किया हिइंच के इस प्लेंग क है इसेदी करेंगे यह क्या हएसा है कि ऐसे मालो हम व्यूंद करेंगे तो यह थोड़ा सा ऐसे टिल्ट हो जाएगा तो इन इकलिब्लियम पोजिशन इन इकलिब्लियम पोजिशन इस वायर फ्रेम इजो साइड है वह ऐसे एंगल सब्केंट कर रहा है दिस वायर फ्रेम मेक्स अन एंगल थीटा विद वर्टिकल इसका मास एम एल और इसका मास पी एम एल सो फाइंड एंगल थीटा इन इकलिब्लियम पोजिशन मतलब वो जब एक्विलिब्लियम में रहता है तब मतलब वो एंगल बनाता है यस तो एल शेप का फ्रेम था हमने उसको सस्पेंट करके ऐसे छोड़ दिया तो फाइनली वह ऐसे आसलेट वासलेट करके ऐसे एकलिब्लियम में आ जाएगा देन वाट इस अंगल मेड बाई इस साइड ये साइड वर्टिकल साइड एस वर्टिकल के साथ कितना एंगल सब्केंट कर रहे उसको फाइंड करना है ठीक है क्लियर